11 अप्रैल और 12 अप्रैल का दिन कुंभ राशि के लोगों के लिए कैसा होने वाला है। जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। आज की इस वीडियो में मैं बात करूंगी इन दो दिनों के राशिफल के बारे में। ये दो दिन आपके लिए कैसे होने वाले हैं, इन दो दिनों में ग्रहों की स्थिति क्या होगी, नक्षत्र क्या होंगे, योग क्या बनेंगे और किस तरह के परिवर्तन आपको अपनी दिनचर्या में देखने को मिलेंगे। तो सारी जानकारी आपको इस वीडियो में विस्तार से मिलेगी, इसीलिए वीडियो को लास्ट तक देखें और चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। तो सबसे पहले इन दो दिनों के तिथि, नक्षत्र और योग के बारे में हम बात कर लेते हैं। तो देखिए, 11 अप्रैल का जो दिन है ये तीसरा नवरात्र है, गुरुवार का दिन और शुक्ल पक्ष की तृतीया तिथि। कृतिका नक्षत्र रहेगा इस दिन और प्रीति नाम का योग बनेगा। ये योग जो प्रीति नाम का योग है सुबह 7:15 बजे तक है, उसके बाद बड़ा ही सुंदर योग बनने वाला है, आयुष्मान योग। और चंद्रमा मेष राशि से निकलकर वृषभ राशि में गोचर कर जाएंगे। सूर्य तो मीन राशि रेवती नक्षत्र में विराजमान है ही, इसके अलावा रवि योग बनेगा। 12 अप्रैल शुक्रवार का दिन, शुक्ल पक्ष की चतुर्थी तिथि यानी चौथा नवरात्र और रोहिणी नक्षत्र है। रोहिणी नक्षत्र बहुत ही शुभ नक्षत्र होता है चंद्रमा के लिए, बहुत ही शुभ, और इस नक्षत्र का प्रभाव बहुत अधिक शुभ देखने को मिलेगा। सौभाग्य नाम का योग भी बन गया है। योग दोनों ही दिन अच्छे हैं। चंद्रमा वृषभ राशि में भी है, यानी कि चंद्रमा की जो स्थिति है वो भी उच्च की हो गई है दोनों ही दिनों में, क्योंकि वृषभ राशि में जब चंद्रमा होते हैं तो उच्च के होते हैं। हालांकि वो शुक्ल पक्ष के हैं, लेकिन अभी भी उनमें जो प्रकाश है वो कम है। रवि योग इस दिन भी बनेगा। तो ये हो गई हमारी ग्रहों की स्थिति। अब इन जो नक्षत्र हो गए, जो ग्रह हो गए हैं, इनका जो प्रभाव है वो कैसे प्रभावित करने वाला है आपको, चलिए विस्तार से बात करते हैं। पहले जानेंगे हम 11 अप्रैल के बारे में कि 11 अप्रैल का दिन आपके लिए कैसा है। तो स्वास्थ्य की दृष्टि से अच्छा दिन रहेगा। पहली बात तो चंद्रमा उच्च के हो गए हैं, उच्च के यानी कि अच्छी पोजीशन पर बैठे हुए हैं। दूसरा, योग भी बहुत अच्छा बना हुआ है और चंद्रमा का नक्षत्र भी अच्छा है, तो आपको मेंटली तौर पर फिट रखेगा, शारीरिक तौर पर भी आपको फिट रखेगा। और अधिकतर जो चीज़ें होंगी आपकी आज की, उनमें आपको काफ़ी ज़्यादा कह सकते हैं खुशी देखने को मिलेगी, काफ़ी ज़्यादा अच्छा अनुभव आप कर पाएंगे। कुछ मामले तो ऐसे होंगे कि जो सुलझ नहीं रहे थे ना, जिनको आप बड़ा परेशान होकर बैठे हुए थे, तो वो बड़ी आसानी से आज आपको सुलझते हुए दिख जाएंगे। और कुछ आपके काम जो पेंडिंग पड़े थे, पूरे करने थे, सोच रहे थे जब टाइम मिलेगा तब आप पूरे करेंगे, तो उन अधूरे कामों को भी पूरा कर पाएंगे।
मन की स्थिति तो अच्छी है, लेकिन फिर भी कई बार अभी चंद्रमा पूर्ण प्रकाश में नहीं है, तो थोड़ा बहुत कुछ चीज़ों को लेकर संकोची हो सकता है, विचलित हो सकता है, ज़्यादा सोच सकता है कुछ चीज़ों को लेकर या कुछ चीज़ों के लिए बात हो रही है। तब ऐसी स्थिति में आप अपने हिसाब से काम करें, जैसा आपके सूटेबल लगे उस तरह से आपको काम करना है। अपनी रुचि के अनुसार काम कर सकते हैं, जो आपको काम पसंद है वो काम आप कर सकते हैं, जो आपके अंदर खुशी लेकर आए और साथ में उन चीज़ों से तृप्ति की भावना भी लेकर आए। आप अपने आसपास की खूबसूरत चीज़ों का आनंद भी ले पाएंगे और ऐसा करने से निश्चित रूप से आप तरोताज़ा महसूस करेंगे। सभी कामों को करने से आपको खुद को बेहद खुशी होने वाली है। जो इस राशि के लोग व्यवसाय करते हैं, अपनी दुकान है या अपना खुद का कारोबार है, उनके लिए भी आज का दिन अच्छा होने वाला है। सही आपका दिन बीतेगा और शाम का वक्त आपके दोस्तों के साथ बिताने के लिए बेहद शुभ रहने वाला है। या फिर हो सकता है कि आप आने वाली छुट्टियों की योजना बना रहे हो अपनी फैमिली के साथ मिलकर, उस पर कुछ चर्चा कर रहे हो। और इस दिन प्रेम जीवन के लिहाज से भी अगर आप देखें तो बहुत ही उपयुक्त दिन है। आप दोनों की बॉन्डिंग बहुत अच्छी रहेगी, वैवाहिक जीवन में भी आपकी बॉन्डिंग बहुत अच्छी रहेगी और आपके जो वरिष्ठ हैं वो आज आपके साथ उनका व्यवहार बहुत अच्छा रहने वाला है। अपने वरिष्ठ लोगों के साथ समय ज़रूर बिताएं। यात्रा के दौरान कुछ यात्रा पर अगर आप जाते हैं तो नई जगहों को जो जानने का आपको मौका मिलेगा और वहाँ जिन लोगों से मुलाकात होगी, आपको लगेगा कि हाँ, जीवन में ऐसी चीज़ें भी हैं जिनको आपको जानना चाहिए। काफ़ी ज़्यादा आप थोड़ा सोच विचार करने वाले भी रहेंगे। धन संपत्ति के मामले में दिन ठीक ठाक रहने वाला है। पारिवारिक जीवन भी आपका ठीक ठाक रहने वाला है। अपने ऊपर ध्यान देंगे, अपने जीवन साथी के ऊपर भी ध्यान देंगे। आपका जो आपसी प्रेम है वो काफ़ी ज़्यादा मजबूत होने वाला है। अब देखिए, नवरात्र चल रहे हैं और ये जो दिन है ये तीसरे नवरात्र का दिन भी है। तो दिन की शुरुआत तो माँ दुर्गा की आराधना के साथ ही करें, दुर्गा चालीसा का पाठ भी करें और उनके मंत्रों का जाप भी करें, ताकि उनके मंत्रों का जाप करके आप उन्हें प्रसन्न कर सकें और अपनी इच्छाओं की पूर्ति कर सकें। अब 12 अप्रैल की बात कर लेते हैं। 12 अप्रैल का दिन आपके लिए कैसा है? तो चंद्रमा सबसे पहले उच्च के बैठे हुए हैं, योग बहुत अच्छा बना हुआ है, सौभाग्य योग बना हुआ है, बेहद शुभ रवि योग भी बना हुआ है। आपके कार्यस्थल पर आपको सकारात्मक रिजल्ट देखने को मिलेंगे। जो परिवर्तन होंगे वो भी अच्छे होंगे। आज आपके काम का जो ब्यौरा है, यानी आपने जो काम किया, एक बार उसको रीचेक अगर आपके अधिकारी करते हैं या फिर उनका आकलन वो करते हैं, आपके अधिकारी, आपके बॉस, तो उनके सामने उसका रिजल्ट बड़ा पॉजिटिव आएगा, जिससे आपको मान सम्मान मिलेगा। वाहवाही हो सकती है, प्रशंसा हो सकती है, काम की तारीफ हो सकती है, जिससे आपको बेहद प्रसन्नता होगी। तो चीज़ें बड़े अच्छे तरीके से आज काम करेंगी और यहाँ चंद्रमा और उसका नक्षत्र दोनों ही बहुत अच्छे हैं। और इस दिन तो चंद्रमा रोहिणी नक्षत्र में है। ये चंद्रमा का सबसे प्रिय नक्षत्र होता है।
सबसे प्रिय नक्षत्र है ये। और आज आप उन टैक्स को भी चुकाने की कोशिश कर सकते हैं जिन्हें आप टालते आ रहे थे। बेवजह तो परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि देखिए जो आपको चुकाना है, यानी टैक्स ही अगर आपको चुकाना है, कोई बिल ही आपको भरना है, भरना तो उसको पड़ेगा ही। आप उसको जितना देर तक टालेंगे उतना ज़्यादा आपको टेंशन होगी। तो सबसे पहले आप उसको उस काम को करने का प्रयास ज़रूर करें। किसी से सलाह मशवरा करें, किसी वकील से ले सकते हैं, किसी टैक्स अकाउंटेंट से आप सलाह ले सकते हैं, ताकि आपको सही मायने में चीज़ों के बारे में पता चल सके और इससे आपके मन को भी चैन मिलेगा और आपका काम में मन भी लगेगा। इस दिन अगर आपके हम रिश्तों की बात करें तो एक तो खुद के अंदर झांकने का मौका मिलेगा। व्यक्ति को खुद के अंदर ज़रूर झांकना चाहिए कि वो क्या कर रहा है, कैसे कर रहा है, क्या गलतियां हैं, क्या सुधार करना है। तो इन चीज़ों से आप अपने संपूर्ण विकास को देख सकते हैं और अच्छे निर्णय ले सकते हैं अपने बारे में, अपने काम के बारे में। आपके अंदर जो भावनाएं हैं वो अपने साथी के साथ शेयर करें, क्योंकि उनको भी तो अवगत कराएं आपकी भावनाएं क्या हैं, और आपका साथी का भी रिस्पॉन्स जो है वो आपको अच्छा मिलेगा। आपकी भावनाएं अच्छी हैं उनके प्रति, उनका रिस्पॉन्स भी आपके लिए अच्छा मिलेगा, उनके रिस्पॉन्स से भी आपको काफ़ी ज़्यादा खुशी होने वाली होगी, तो काफ़ी अच्छा रहेगा। और चौथा नवरात्र है, ये नवरात्र है तो इन दिनों में आप एक काम ज़रूर कर सकते हैं कि जब भी आपको कोई ऐसा व्यक्ति मिले जो असहाय है, कुछ कर नहीं सकता, देख नहीं सकता, चल नहीं सकता, उसकी कुछ ना कुछ मदद आप ज़रूर कर सकते हैं, चाहे खाने पीने की चीज़ को ही लेकर क्यों ना करें। ये आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिट देने वाला रहेगा। किसी एक की भी अगर आप मदद करेंगे तो वो भी अच्छा होगा। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।